जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अक्षय। आज मैं आपके सामने एक लेकर आया हूँ new chapter profit and loss. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, UP POLICE में जो भी बच्चे हैं उनके लिए बेनिफिट होना चाहिए, SSC GD वालों के लिए भी बेनिफिट होगा। कॉमन चैप्टर है, 100% 2 से 3 क्वेश्चन आपके इसमें बनेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। पहला सवाल देखिएगा, पहले इसके बारे में कुछ आपको समझाता हूँ। देखिएगा, मैं पहले कुछ आपको बातें लिखूंगा इसमें, मैं कुछ परसेंटेज यहाँ पे लिख रहा हूँ। देखिएगा, मैंने यहाँ पर परसेंटेज लिखी है कुछ, ठीक है। देखिएगा 10%, 10% कितना होगा, 10/100। इनको मिनिमाइज करके हमें लिखना है। मैं आपको सिर्फ परसेंटेज पे कुछ चैप्टर पढ़ाऊंगा जिसको आपको बोलना है 10% कितना होता है, 1/10। इसी प्रकार से 20% कितना होता है, 1/5, क्योंकि परसेंटेज के सिंबल का अर्थ होगा 1 बटे मेरे भाई लिखा है 100, 1 बटे कितना 100। तो आप बताएंगे 10% कितना, 1/10, 20% कितना आप बताएंगे 1 बटे कितना 5, और भैया 25% कितना, 1 बटे कितना 4। 3% है आपकी यहाँ पर है, और यहाँ पर आपका आता है 33 सही 1/3। आप बोलेंगे सर इसे 1/3। 66 सही 2/3, आप इसे क्या बोलेंगे 2 बटे कितना 3। और यहाँ पर 16 सही 2/3 है तो इसे बोलेंगे 1 बटे कितना 6। और 12.5% कितना बोलेंगे, 1 बटे कितना 8। ठीक है ना। ये परसेंटेज मैं इसलिए लिखवा रहा हूं जिससे आपका हमारा टाइम ज्यादा बचे, ठीक है ना। टाइम बचने का मतलब ही है कि एग्जाम में बढ़त होना, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आपने 10% लिखा है 1/10, 20% कितना लिखा है 1/5, और 25% लिखा है 1/4। 33 सही 1/3 कितना है 1/3। 2 4 और परसेंटेज हैं जिनका हम लोग प्रयोग करेंगे, जैसे 8 सही 1/3 कितना, 1 बटे कितना 12, और 6 सही 1/4 कितना भाई, 1 बटे कितना 16, और 15% कितना भाई 3/20। और यहाँ पर 6 सही 2/3 कितना, 1 बटे कितना 15, 1 बटे कितना 15। ये कुछ परसेंटेज हैं, मैंने इतनी ही परसेंटेज लिखनी है, लिखने के तो बहुत सारे लिख सकते हैं, लेकिन ये मेन परसेंटेज है जिनकी फ्रीक्वेंसी मैंने जब पढ़ा है तो उसमें मेरे भाई 50% से ज्यादा है। इनके ऊपर ही हम लोग मेरे भाई 4 चैप्टर पढ़ेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस है, परसेंटेज है, सिंपल इंटरेस्ट है और कंपाउंड इंटरेस्ट है। इनसे ज्यादा मैं अपने लेक्चर में इनसे ज्यादा परसेंटेज नहीं लिखूंगा, लेकिन मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूं जब भी आप मेरी क्लास लें तो इन बातों को जरूर लिखें, आपको कंसेप्ट जरूर क्लियर होगा, इस बात को जरूर ध्यान रखें। क्यों, जैसे ही मैं आगे सवाल लिखूंगा तो उसमें आपको समझ में आएगा कि क्या क्या चीजें हमने पीछे पड़ी हुई हैं। देखिएगा, अब जैसे यहाँ पर ये कुछ बातें लिखी हुई हैं तो मैं आपको पहले कंसेप्ट बताता हूं।
हमारे पास क्या लिखा हुआ है, सीपी है, और ये क्या है, एसपी है, और ये क्या है, एमपी है। इसे बोलते हैं अंकित मूल्य, अंकित मूल्य। इसे बोलते हैं विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य को मेरे भाई क्या लिखा गया, सेलिंग प्राइस। क्या लिखा गया है, सेलिंग प्राइस, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हमने एसपी लिखा। अंकित मूल्य को मार्केट प्राइस लिखा, जिसको हमने शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखा, एमआरपी लिखा, एमपी है। और ये क्या है मेरे भाई, हमारा क्रय मूल्य। क्या है ये हमारा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य है तो इसे हम लोग कॉस्ट प्राइस बोलेंगे। अक्सर हम लोग कहते हैं इसकी क्या कॉस्ट है, तो क्या हमारा क्रय मूल्य है। इस पर याद रखिएगा, हम लोग मेरे भाई प्रॉफिट एंड लॉस मेरे भाई सदैव सीपी पे निकालते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस सीपी पर निकालते हैं। अगर हमारे पास क्वांटिटी है मतलब मात्राएं हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस निकालते हैं। और यहां पर हम लोग डिस्काउंट निकालेंगे, एमआरपी पर सदैव डिस्काउंट निकालेंगे। याद रखना, क्वांटिटी मतलब मात्रा, जैसे 3 वस्तुएं हैं, 5 वस्तुएं हैं। और यहां पर रुपए का मतलब क्या है मेरे भाई, जैसे आपने बताया कि भाई मेरे पास 20 रुपए हैं, 50 रुपए हैं, 100 रुपए हैं, इस तरीके से अभी तक हम लोग कंसेप्ट लिख रहे हैं। और उसके बाद में सीपी और मेरे भाई एमआरपी परसेंटेज को क्या करते हैं, पलट देते हैं। और मेरे भाई एसपी में ज्यों का त्यों, एसपी में ज्यों का त्यों, इस तरीके से हम लोग लिखेंगे। मैं फिर बता रहा हूं, इस पूरे चैप्टर में बहुत लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन इसमें दो ही कंसेप्ट में बातें करूंगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। सीपी और एमआरपी में परसेंटेज को मेरे भाई क्या करना है, पलटना है, और एसपी जब फाइंड आउट करवाएगा तो उसमें ज्यों का त्यों लिखना है। मेरे पास दो ही कंसेप्ट हैं और चाहे सवाल कोई भी हो, हम लोग इससे आगे नहीं बढ़ेंगे भैया। ये मेरा मेथड है, मैं इसी पर वर्क करूंगा, चाहे सवाल कुछ भी आ जाए। इस बात का विशेष ध्यान रखें। चैप्टर खत्म हो चुका है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है इस चैप्टर में जो आपसे सवाल ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें। जैसे पहला सवाल है हमारे पास में, किसी वस्तु का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात मेरे भाई कितना है, 20 अनुपात मेरे भाई 21 है। आपने देखा भैया क्रय मूल्य क्या है, सीपी, और ये क्या है, एसपी, 20 अनुपात मेरे भाई क्या है, 21 है। आपने बताया 20 रुपए की चीज को आपने 21 रुपए में बेच दिया, कितने का लाभ हुआ, लाभ हुआ आपको 1 का 20 पर, एक पर मेरे भाई कितना है, 20 पर, 1 रुपए का लाभ है 20 पर। और भैया आपने जैसे ही यहां 100 लिखा, आपने इसको काट दिया, कितनी बार गया, 5 बार, तो आपका हो गया 5%। कितना हो गया भैया, 5%। तो आपको 5% का क्या होगा, इसमें लाभ होगा, आपका आंसर होगा 5%। ठीक है ना। लाभ सदैव सीपी पे निकालते हैं। ये जो बातें लिखी है मैंने यहाँ पर सीपी को ही बटे में क्यों लिखा, यहां पर मैंने पहली लाइन में लिखा हुआ है जब रुपए होंगे तो लाभ और हानि हम लोग सीपी पे निकालते हैं।
अगर ये क्वांटिटी होती तो मैं एसपी को बटे में लिखता। इस बात को बहुत ध्यान रखें, मैं फिर बता रहा हूं, इसमें दो ही मेथड हैं, इन दो बातों को याद रखिएगा। मेथड मान लीजिएगा, कंसेप्ट मान लीजिएगा, कुछ भी मान सकते हैं आप लोग, लेकिन इससे ज्यादा आपको ज्यादा नहीं पढ़ना है। सवाल एक से एक आए फिर भी आप लोग आराम से कर लेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, किसी वस्तु को 100 रुपए में बेचने पर मेरे भाई लाभ होता है बंदे को 20 रुपए का। आपने बताया 100 रुपए में बेचा है बंदे ने और मेरे भाई 20 रुपए का लाभ होता है, तो आप लोग क्या बताएंगे, इसमें सीपी है और भैया एसपी है। 100 रुपए में बेचने पर उसको मेरे भाई 20 का लाभ होता तो 80 में खरीदा होगा उसने। कितने में खरीदा होगा? 80 में खरीदा होगा। फिर मैंने आपको बताया भैया लाभ हम निकालते हैं सीपी पर, हम लाभ किस पे निकालते हैं? सीपी पर। तो आप बताएंगे मेरे भाई कितना हो जाएगा? 80, 1 बटे मेरे भाई कितना? 4। तो आप 1/4 को क्या लिखेंगे भैया? 25%। कितना भैया? 25%। इसलिए मैंने परसेंटेज आपको ज्ञात कराई थी, ठीक है ना। कितना भैया? 25%। क्लियर है ना? आप लोग याद रखिएगा, हमने 100 रुपए में बेचा, 20 का क्या है? लाभ है, तो कितने में खरीदी होगी? 80 में। तो 20 रुपए की चीज पर 80, 1/4, और 1/4 को मैंने पढ़ाया था आपको मेरे भाई कितना होता है? 25% होता है। कितना होता है भाई? 25% होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा भैया कितना? 25%। किसी को कोई डाउट हो तो बताइए। ये पहला कंसेप्ट है जिसमें आपने देखा था रुपए हो तो सीपी बटे में जाता है, सीपी को हम बटे में रखेंगे। इस तरीके से हम लोग इसे कर सकते हैं, ठीक है ना। अब यहां पर क्या लिखा है, हमारे पास एक सोफा सेट है जिसका मूल्य है मेरे भाई कितना? 1900 मेरे भाई 80 है, 19,800 रुपए में बेचने पर 10% का क्या होता है? इसे लाभ होता है। इसे क्या होता है भैया? लाभ होता है। इसका मेरे भाई क्रय मूल्य बताइए। हम यहां पर क्या लिख रहे हैं बच्चे, हमारे पास लिखा हुआ है 19,800, ठीक है ना। उसके बाद में ये कह रहा है जी लाभ होता है इसको, लाभ कितना? 10%। अब मैं आपको बताऊंगा ये मैंने ऐसा क्यों बोला था कि आप 10% को 1/10 बोलें। हमने पढ़ाया आपको 10% को हम 1/10 बोलते हैं, और मेरे भाई लाभ है तो 11 बटे मेरे भाई क्या बोलेंगे इसको? 10 बोल लेंगे। 11 बटे कितना बोलेंगे? 10। दूसरे कंसेप्ट मैंने आपको पढ़ाया था, जब भी हम लोग सीपी निकालेंगे, जब भी हम लोग सीपी या एमआरपी की बात करेंगे तो मेरे भाई परसेंटेज को पलट देंगे, और जब भी हम एसपी की बात करेंगे तो परसेंटेज को ज्यों का त्यों रखेंगे। ये रूल है, याद रखना। अब हमें क्या करना है, 19,000 मेरे भाई 800 गुणा 10 बटे कितना? 11। क्या बार गया भाई? आप लिख दोगे, आपका हो जाएगा 18,000 रुपए कीमत थी। कितनी कीमत थी? 18,000 रुपए कीमत थी, ठीक है ना। अब यहां पर इस पे मैं रिपीट कर देता हूं दोबारा, 10% कितना? 1/10। ये 11/10 कैसे हो गया? जब लाभ होगा तो नीचे वाले पार्ट में ऊपर वाला पार्ट जोड़ दीजिएगा, तो आपका 11 बटे कितना हो जाएगा? 10 हो जाएगा। हानि होती तो माइनस करना है, ठीक है ना। हानि होगी तो क्या करना है, माइनस करना है। तो आप लोग लिख देंगे सीपी बराबर हो जाएगा 19,000 मेरे भाई 800 और 10/11 हो जाएगा। क्यों, हमने बताया सीपी और एमआरपी निकालते समय परसेंटेज को पलटेंगे, एसपी में ज्यों का त्यों लिखेंगे। क्लियर है भाई। आगे फिर हम लोग सवाल करेंगे इसमें, देखिएगा यहां पर लिखा हुआ है किसी वस्तु का, नेक्स्ट सवाल हमारे पास क्या है, किसी वस्तु का मेरे भाई कितने में बेच रहे हैं आप लोग, एसपी दे रखा है कितना 69 पॉइंट मेरे भाई कितना 6 दे रखा है। अब आप कह रहे हैं जी इस पे हानि हो रही है हमें, हानि कितने की हो रही है भैया, 25% की। 25% अभी आपको बताया मैंने कितना होता है, 1/4। तो आप बताएंगे इसे कितना हो जाएगा, ये 3/4। अब आप इसका सीपी निकाल रहे हैं भैया, क्या बताएंगे सीपी में 69.6 और मेरे भाई 4/3। अभी हम मैंने बताया था जब भी हम लोग मेरे भाई क्या है सीपी निकालेंगे तो परसेंटेज को क्या कर देंगे भैया, पलट देंगे। याद रखना इस बात को, लाभ हानि का इस बात से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है ना। आपने इसे कैंसिल किया मेरे भाई कितनी बार गया, 2 3 2, ठीक है ना। तो आपके पास कितना हो गया, 8 है, 2 है और यहाँ पर कितना 9 है। 92 रुपए 80 पैसे, 92 रुपए 80 पैसे का आपका आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल क्या है हमारे पास में, फिर चलते हैं मेरे बच्चों। देखिएगा यहां पर क्या लिखा है इसने, किसी वस्तु को 450 रुपए में बेचने पर एक दुकानदार को 25% की हानि होती है, इसे किस मूल्य पर बेचे कि मेरे भाई 25% का लाभ हो जाए, 25% का लाभ हो जाए। आपको दिया क्या है, एसपी दिया है 450। आपने बोला सर इसमें हमें हानि हो रही है 25% की, लॉस हो रहा है, और आपको भैया प्रॉफिट हो रहा है मेरे भाई कितना, 25% का। आप लिखेंगे इसे 1/4 3/4, हानि है तो आपने माइनस करके लिख दिया 1 बटे कितना 4 मेरे भाई 5 बटे कितना 4, आपने इस तरीके से लिख दिया इसको। अब हमारे से एसपी ही पूछ रहा है, तो इस वाले कंसेप्ट में पहली परसेंटेज को पलट दो, दूसरी को जोका त्यों, याद रखिएगा पहली को पलट दो दूसरी को जोका त्यों। तो हम लोग यहां पर लिखेंगे इसमें कितना हो जाएगा 450, 4/3 गुना मेरे भाई 5 बटे कितना 4। आपने देखा भैया 4 से 4 कट गया, 3 से गया मेरे भाई कितनी बार, ये 15 बार। तो आपका आंसर हो जाएगा सर 15 पंजे कितने हो जाएंगे 75, तो ये हो जाएगा मेरे भाई कितना 750। कितना हो जाएगा भाई 750, याद रखिएगा। तो आपका आंसर होगा मेरे भाई कितना 750। यहां पर एसपी दिया है, एसपी आपसे दिया मतलब बेचना दिया है, बेचना ही आपसे पूछा है, तो पहली परसेंटेज को पलट दो दूसरी को जोका त्यों। आगे बढ़ेंगे फिर इसमें एक कुर्सी को मेरे भाई कितने रुपए में बेच दिया इसने, साढ़े मेरे भाई लिखा है 720 रुपए बेचने पर 25% की हानि होती है। अब इसे कितने बेचे कि मेरे भाई 25% का क्या हो जाए, लाभ हो जाए। तो आप इसे लिखेंगे एसपी बराबर मेरे भाई कितना दिया है 720। अब इसने बोला है यहां पर लॉस है मेरे भाई कितना 25%, मेरे भाई प्रॉफिट है मेरे भाई कितना इसे 25%। ये 1 बटे कितना 4, 3 बटे 4। ये आपको समझ में आ रहा है कि हानि होगी तो आप माइनस करके लिख रहे हैं। मेरा तोड़ने का मेन मकसद ये है कि जितनी संख्याएं छोटी होंगी आपको काटने में उतनी आसानी रहेगी, इस बात को विशेष ध्यान रखना। यहां पर क्या है हमारे पास कितना है 25%, 25% का कितना 1 बटे 4, 5 बटे कितना 4। अब आपको एसपी ही चाहिए तो आप लिखेंगे मेरे भाई कितना है इसमें, ये है 720 रुपए। आपने पहली वाली परसेंटेज को पलट देना है, दूसरी को मेरे भाई ज्यों का त्यों, ज्यों का त्यों। आप लिखेंगे इसे मेरे भाई क्या हो जाएगा ये 4 बटे मेरे भाई कितना 3, 4 बटे मेरे भाई कितना है 3, ठीक है ना। तो इसके बाद में हमारे पास में पॉइंट बना, यहां पर भैया कितना हो जाएगा ये 5 बटे कितना 4, ये 5 बटे आपने लिख दिया 4। मतलब पहली परसेंटेज को पलटना है, दूसरी को जो का त्यों लिखना है। आपने देखा कैंसिल हो जाएंगे भाई, ये 3 से गया मेरे भाई कितनी बार 24 बार, 24 पंजे कितने होंगे 120, तो 1200 आपका आंसर होगा। कितना होगा भाई 1200 आपका आंसर होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखें, ठीक है ना। तो आपका आंसर होगा भाई 1200। क्लियर हुआ? जब एसपी दिया हो आपको एसपी पूछे तो आप लोग इस तरीके से लिखेंगे यहां पर। नेक्स्ट सवाल है हमारे पास में क्या, यहां पर देखिएगा हम लोग इसका सॉल्यूशन कैसे लिखेंगे। हमें दिया है एसपी, किसी वस्तु को कितने में खरीदा भाई इसने, मेरे भाई 1960 रुपए में खरीदकर 1862 रुपए में बेचने पर कितने प्रतिशत की हानि होगी। अब हमें सीपी भी दिया है और क्या दिया है इसने, एसपी भी दिया है। तो सीपी हमारे पास कितना है 1960 है और एसपी कितना दिया है भैया इसने 1800 मेरे भाई कितना है 62 है, 1800 कितना है 62 है। तो आप बताएंगे इससे हानि हो रही है, हानि हो रही है इससे मेरे भाई कितना 98 रुपए की, कितने रुपए की 98 रुपए की। उसके बाद में हमने बताया लाभ हानि सदैव किस पे निकालते हैं हम लोग, सीपी पे निकालते हैं। जब रुपए दिए हो तो लाभ हानि सदैव हम सीपी पे निकालते हैं। निकालने का मतलब वो बटे में जाएगा, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है बच्चे। उसके बाद में हमने इसे काट दिया, कितनी बार जाएगा ये 2 टाइम्स जाएगा, तो 10 बटे मेरे भाई कितना आएगा 2, तो जिसको आप लोग मेरे भाई कितना ले सकते हैं 5%। कितना परसेंट भैया 5%। क्लियर है। आगे हम लोग सवाल में देखिएगा फिर नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल में क्या है बच्चे, आदित्य ने एक गाय कितने रुपए में बेच दी? 8500 मेरे भाई कितना है, 80 रुपए में बेचने पर। 8500 मेरे भाई कितना है, 80 रुपए में बेचने पर 4% का क्या होता है, लाभ होता है। तो गाय को कितने रुपए में खरीदा गया? तो आप यहां पे लिखेंगे इसके सॉल्यूशन को क्या, आपने लिखा बेचना मतलब एसपी 8500 मेरे भाई कितना है, 80। आपको लाभ हो रहा भाई 4% का, तो 4% को क्या बोलते हैं, 1/25, तो 26/25। मैं आपको पहले बता चुका हूं, लाभ में आपको जोड़ना है, हानि में आपको माइनस करना है। ठीक है बच्चे, हमें निकालना भाई क्या, सीपी। हमें क्या निकालना भाई, सीपी। तो आप लिख देंगे 85 मेरे भाई 80, और सीपी निकालने के लिए परसेंटेज को क्या करते हैं भैया, उल्टा कर देते हैं। क्या कर देते हैं, उल्टा कर देते हैं। अब हमने इसको 13 से काटा, 2 बार गया, 13 मेरे भाई 6 78, 13 6 78, फिर ये 2 से और जाएगा अभी कितनी बार, 330, तो आपके पास आएगा 330 गुणा 25। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा भाई, तो आपने बोला भाई 0 25 3 75, 25 3 75 और 7 कितने हो गए, 82 हो गए। कितने हो गए भाई, 82 हो गए। तो आपका आंसर आ जाएगा भाई 8250 रुपए, 8250 रुपए, क्योंकि हमने बोला कितने में खरीदी गई, कितने में खरीदी गई मतलब हमें सीपी निकालना है और सीपी निकालते समय परसेंटेज को पलट देना है। ठीक है ना, आगे चलेंगे भाई। नेक्स्ट सवाल में क्या है बच्चे, किससे मेरे भाई लिखा कुर्सी को 873 रुपए बेचने पर मेरे भाई 10% की क्या होती है मेरे भाई, हानि होती है। कितने रुपए बेचने पर, 873 रुपए बेचने पर 10% की हानि होती है। किसी मेरे भाई लिखा कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा, आपने लिखा एसपी दिया है कितना, 873। आपने बोला हानि हो रही है, हानि कितने की भैया, 10% की। 10% मतलब 1/10, 9/10, 9 बटे कितना, 10। आप लोग बताओगे मेरे भाई क्रय मूल्य कितना होगा, 873 गुणा 10 बटे कितना, 9, 10 बटे कितना, 9। आपने ये फिर क्यों किया, क्योंकि हम सीपी निकाल रहे हैं। सीपी फाइंड आउट करते समय परसेंटेज को आप लोग पलट दोगे। ठीक है बच्चे, आपने 9 से काटा, 9 बार, फिर गया 7 बार, 970 रुपए हो गया। कंसेप्ट सेम रहेगा भाई, सवाल कुछ भी आ जाना, सीपी हमारे परसेंटेज को उल्टा करना है, एसपी में जो का त्यों लिखना है। ठीक है ना, ये इसका सॉल्यूशन है यहाँ पर, क्लियर है। नेक्स्ट सवाल में हम लोग क्या लिखेंगे इसे, किसी मेरे भाई लिखा है एक घड़ी को 2880 रुपए में मेरे भाई बेचने पर कितने की हानि हो रही है, 10% की। कितने में बेचे कि मेरे भाई 5% का लाभ हो जाए।
आपने देखा भैया सॉल्यूशन लिखेंगे यहाँ पर, हमें एसपी दिया है कितना 2880 रुपए। आपने बोला जी हानि हो रही है, मैंने लॉस लिख दिया मेरे भाई 10%, 10% कितना 1/10, 9 बटे कितना 10, 9 बटे कितना 10। इस तरीके से फिर मैंने बोला भैया हमें प्रॉफिट चाहिए, क्या चाहिए प्रॉफिट कितना 5%, 1 बटे कितना 20 और 21 बटे कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा, क्योंकि परसेंटेज के सिंबल का अर्थ होता है बटे में 100, 5/100 का मतलब होता है 1/20। इसे लिखेंगे 21 बटे कितना 20 लिखेंगे। अब हमें एसपी दिया है, एसपी आपसे पूछा है 2880। पहली परसेंटेज को क्या करेंगे भाई पलट देंगे और दूसरी को ज्यों का त्यों लिखेंगे, दूसरी को ज्यों का त्यों लिखते हैं। आप लिखेंगे इसे 10 बटे कितना हो जाएगा 9 और ये हो जाएगा 21 बटे कितना 20, 21 बटे कितना 20 हो जाएगा। तो आपने इसे मेरे भाई 0 से 0 कैंसिल हो गई, 9 से करते हैं इसे, 9 3 27, 9 दूनी 18, 2 से गया कितनी बार 16 बार, 16 की मल्टीप्लाई करिएगा, 16 एकम 16, 16 दूनी 32 और 1 33, एक जीरो हमारे पास है, तो आपका 3300 मेरे भाई कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा। ये आपका आंसर होगा, ठीक है ना। पीछे मैं करा चुका हूं, जब एसपी दे, एसपी आपसे पूछे तो पहली परसेंटेज को पलट दो, दूसरी को ज्यों का त्यों। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, लिखा है इसमें 50 किलोग्राम दूध के साथ पानी कितनी मात्रा में मिलाया जाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर 10% का लाभ हो जाए। इस परसेंटेज में बहुत कुछ छिपा होता है, देखिएगा। अभी हमारे से कह रहा 10%, 10% को आपने 1/10 लिख दिया। आप बताइएगा इसमें दूध क्या होगा, पानी क्या होगा। अब इसमें जो दूध होगा वो हमारे पास 10 रहा होगा और जो पानी होगा मतलब हमारे पास जो वाटर रहा होगा वो 1 रहा होगा। क्यों? 10 किलो दूध में हम 1 लीटर पानी मिला सकते हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। हमारे पास मिल्क है और क्या है भैया, वाटर है, ठीक है ना। अभी आपने बोला 10 हमारे पास में मिल्क है, 1 वाटर है, लेकिन कह रहा है हमारे पास मिल्क तो कितना है भैया 50 है, तो 10 का कितना टाइम्स है ये 5 टाइम्स है, तो यहां भी हम लोग भैया 5 की मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें रिक्वायरमेंट पड़ेगी 5 केजी की। यहां पर हमें कितनी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, 5 केजी की हमें रिक्वायरमेंट पड़ेगी। इस बात का विशेष ध्यान रखें। नेक्स्ट सवाल में चलते हैं, नेक्स्ट सवाल में, ठीक है, नेक्स्ट सवाल अब आता है इसमें। नेक्स्ट सवाल में क्या है हमारे पास में, एक दुकानदार के मेरे लिखा है, एक दुकानदार ने एक कुर्सी को 2.5% हानि पर बेची यदि वह इसे 100 रुपए अधिक में बेचता। यहां पर बहुत अच्छा पॉइंट लिखा है, 100 रुपए अधिक में बेचता तो इसे 7.5% का क्या होता, लाभ होता। यदि वह 12.5% के लाभ पर बेचा जाता तो उसका मेरे भाई बताइए। यहां तक के सवाल को रोकना है अभी आपको, यहां तक ये सवाल अलग है।
उसके बाद अलग है। जब रुपए के बाद में कम या ज्यादा लिखा हो, याद रखिएगा रुपए के बाद में कम या ज्यादा लिखा हो तो वो डिफरेंस होता है। क्या होता है भाई? वो डिफरेंस होता है। जैसे अब हमारे पास में प्रॉफिट एंड लॉस हैं तो वो ऐड हो जाएंगे। अगर ये मेरे भाई प्रॉफिट एंड लॉस होते तो भी ऐड हो जाते, लेकिन अगर ये प्रॉफिट प्रॉफिट होते तो क्या हो जाते? माइनस हो जाते। इस बात का ध्यान रखें, मतलब रुपए के बाद में कम या ज्यादा लिखा है तो एक जैसे माइनस होंगे, विपरीत जैसे क्या होंगे? प्लस होंगे। अब हमारे पास में क्या दिया है इसने, 2.5% का क्या है मेरे भाई? प्रॉफिट है, और मेरे भाई नहीं 2.5% के क्या है? हानि है, और मेरे भाई 7.5% का क्या है इसे? लाभ। तो इन दोनों में डिफरेंस कितने का? 10 का। हमारे हिसाब से 10 का है। आप कह रहे हो नहीं जी कै रुपए मिलते हैं, मेरे भाई 100 रुपए मिलते हैं, तो 10% ऑफ मेरे भाई सीपी आप लिख दोगे 100 रुपए, तो आपका सीपी कितने रुपए आ गया भैया? 1000 रुपए। क्या रुपए आ गया? 1000 रुपए। क्यों? 10% का मान होता है 1/10, वो उधर जाके क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई हो जाएगी। लेकिन हमारे से पूछा क्या है, यहां से दूसरा सवाल बनता है। अब हमारे पास में 1000 रुपए हैं, कह रहा बंदा लाभ होता है 12.5% का। अब तुम्हें 12.5% याद है, 1/8 होता है, मैंने लिखवाया था अभी आपको शुरू में ही, स्टार्टिंग में मैंने कुछ परसेंटेज ज्ञात करवाई थी। आपका 12.5% होता है, 1 बटे कितना 8 होता है, तो ये 9 बटे कितना हो जाएगा? 8। और हमारे से क्या पूछा? बेचना पूछा है। जब बेचना पूछा हो तो एसपी में ज्यों का त्यों लिखते हैं, आप लिखेंगे 1000 और 9 बटे कितना 8। इससे कितना टाइम्स जाएगा? 125 बार जाएगा, और मल्टीप्लाई करने के बाद में कितना आ जाएगा? 1100 मेरे भाई कितना 25 आएगा। 1100 कितना आ जाएगा? 25 आ जाएगा। मैं फिर रिपीट कर देता हूं, रुपए के बाद में पूरे मैथ में <coughs> कम या ज्यादा कहीं भी लिखा हो वो डिफरेंस होता है, याद रख लेना इस बात को आज के बाद, ठीक है ना। तो यहां पर आपको ये लिखना है कि आपके पास में रुपए का डिफरेंस दे रखा 100 रुपए, हमने देखा भैया हानि है और लाभ है, ये दोनों ऐड हो गए, उसके बाद में डिफरेंस को डिफरेंस के बराबर रख दिया, आपका सीपी आ गया 1000 रुपए। फिर हमने यहां से स्टार्ट करा कि अब के आपके पास में कितने रुपए, 1000 रुपए, और ये कह रहा जी हमें 12.5% का लाभ चाहिए तो मैं कितने में इसको बेच देता हूं, तो हमारे पास आंसर आया 1125 रुपए भैया। नेक्स्ट भैया यहां पर याद रखिएगा एक क्वेश्चन मेरे भाई फिर आने की संभावना रहेगी। मेरे भाई सबसे वीआईपी सवाल है मेरी तरफ से, बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लिख सकते हैं इसे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, याद रखना। क्या दिया गया है, हमारे पास 100 रुपए हैं, क्या रुपए हैं हमारे पास में, 100 रुपए हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर भी हमारे पास में कितने रुपए हैं, 100 रुपए हैं, ठीक है। हमने देखा इस पे मेरे भाई कितने का बोल रहा है ये, 5% का लाभ है। यदि वह 5% सस्ती खरीदता है तो 1 रुपए का उसे कम बेचना पड़ता है, ये 10% का उसे लाभ होता है। तो यहां पर हम लिखेंगे 5% का क्या है, उसे लाभ है, 105 हो गया। उसके बाद में इसने बोला यदि वह 5% सस्ती खरीदे तो क्या रुपए हो गए भैया, 95 रुपए। कह रहा 10% का लाभ होता, आप लोग मेरे भाई 95 का 10% होता 9.5 रुपए। आप लोग लाभ है तो आप ऐड कर देंगे इसमें 104 रुपए 5 पैसे, 50 पैसे। अब इन दोनों में डिफरेंस कितना है, आधे का। कितने का डिफरेंस है, आधे का। लेकिन हमारा किताब वाला कह रहा है कितने का डिफरेंस है, एक का। तो आप लोग इसे में कितने की मल्टीप्लाई करेंगे, 2 की, क्योंकि हमें आधे को क्या बनाना है, एक बनाना है। तो आप 2 की मल्टीप्लाई करेंगे, तो 2 की मल्टीप्लाई भी यहां पर करेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा, 200 रुपए। क्या रुपए हो जाएगा भाई, 200 रुपए हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। जब ये मेरे भाई कितना हो जाएगा, 200 रुपए, आंसर होगा कितना, 200 रुपए। क्लियर है मित्रों? नेक्स्ट सवाल भैया, किसी वस्तु का क्रय मूल्य मेरे भाई विक्रय मूल्य का कितना है, 40% है। तो यहां पर एक वर्ड लिखा है विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितने प्रतिशत है। क्रय मूल्य मेरे भाई विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितने प्रतिशत है, पहले लिख लेते हैं। हमारे पास में ये लिखा हुआ है विक्रय मूल्य का 40%। अगर ये 100 है तो ये कितना है, 40% है। ये कितना है, 40% है। हमने इनको डिवाइड करा तो मेरे भाई ये कितना आ जाएगा, 5 अनुपात मेरे भाई कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। अब ये कह रहा है यहां पर हमारे पास में एसपी सीपी का कितने प्रतिशत है, यहां पर ये बात लिखी है। अब जिसके पास में का हो के क्वेश्चन मार्क होगा वो डिवाइड होगा, तो हम लिखेंगे यहां पर हमारे पास में होगा, तो आप लिख देंगे 5 बटे मेरे भाई कितना 2, 5 बटे 2 गुणा मेरे भाई कितना 100, 2 से गया मेरे भाई कितनी बार, 50 बार, आपके पास हो गया मेरे भाई 250। आपके पास कितना हो गया भाई, 250 हो गया। आपका याद रखना जिसके पास में का हो के क्वेश्चन मार्क होगा वो डिवाइड होगा, याद रखिएगा। एक व्यापारी अपनी मेरे भाई वस्तुओं के मूल्य उसके क्रय मूल्य से कितना अधिक अंकित करता है भैया, मेरे भाई 20% अधिक अंकित करता है। और इस पर मेरे भाई बेचते समय मेरे भाई कितना अधिक अंकित करता है, बट्टा देता 10% का। ये सबसे बढ़िया सवाल है, ये भी यहां पर इंपॉर्टेंट लिखिएगा, इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, याद रखिए। यहां पर क्या लिखा, ये वाला स्टेप है, इसमें सीपी एसपी और कितना है बच्चे। सबसे पहले मैंने आपको ये लाइन पढ़ाई थी, याद रखना। शुरू वाला क्या है, क्रय मूल्य, दूसरा वाला क्या है, विक्रय मूल्य, लास्ट वाला क्या है, अंकित मूल्य। अब आप कह रहे हैं मेरे पास में 100 रुपए हैं और आप कह रहे हैं इससे मैंने कितना अधिक अंकित कर दिया बच्चे, 20% अधिक कर दिया, तो 120 हो गया। आप कह रहे हैं इस पे मेरे भाई 10% डिस्काउंट देता है, और मैंने पहले स्टेप में लिखाया था सदैव एमआरपी पे डिस्काउंट दिया जाता है। अब 120 रुपए का 10% 12 रुपए होगा, आपने माइनस कर दिया, आपके पास कितना आया 108। तो आपका लाभ कितना है बच्चे, 100 की चीज 108 में बिक दी तो 8% का लाभ है। 8% का क्या है बच्चे, लाभ है। इस तरीके से आप लोग इसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल में हमारे पास क्या है, एक दुकानदार कमीज पर कितना बट्टा देता है, देखिएगा यहां पर दिया है 7% का। यदि 9% का बट्टा देता तो 15 रुपए मेरे भाई कम का लाभ होता। रुपए के बाद में फिर देखिएगा यहां पर क्या बोला है, रुपए के बाद में 15 रुपए यहां पर क्या बोला है, कम है, तो ये डिफरेंस है। मैंने क्या बोला तुम्हारे से, जब रुपए के बाद में कम या ज्यादा लिखा होगा तो डिफरेंस होगा। क्या होगा वो, डिफरेंस होगा। तो यहां पर बट्टा बट्टा दिया है, हमारे पास बट्टा कितना है 7%, एक बट्टा कितना है बच्चे 9%, और यहां पर मेरे भाई दोनों में डिफरेंस कितने का है, 2 का। एक जैसे माइनस होंगे, विपरीत जैसे क्या होंगे, प्लस। लास्ट सवाल मैंने आपको बताया था ऑफ एमआरपी बराबर क्या रुपए आ गए भैया आपके पास में 15, तो आपका एमआरपी कितने रुपए हो जाएगा मेरे भाई 750 रुपए। 750 रुपए आपका आंसर होगा भाई। इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। ये सवाल मैंने सेलेक्ट करे हैं जिससे आपके UP POLICE में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आ सकते हैं भाई लोगों, ठीक है ना। ध्यान से पढ़ें, इनको नोट करते रहें। कोई भी कंसेप्ट में दिक्कत है तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है ना। जैसे भी पॉसिबिलिटी हो सकती है आप उस तरीके से मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। एक लिखा किसी वस्तु को मेरे भाई लिखा है छपे मूल्य पर कितने का बट्टा देता है भैया, 10% का बट्टा देता है, और उसके बाद में मेरे भाई लाभ कितने का होता है मेरे भाई, 12% का लाभ होता है। आपके पास लाभ है 12%। आप कह रहे हैं सर बट्टा दे रहा बंदा, बट्टा दे रहा है ये मेरे भाई कितना है 10% का। जब आपको बट्टा और लाभ दिया हो तो हम लोग मेरे भाई सीपी से स्टार्ट करेंगे। हमारे पास ये स्टेप तो है ही है, सीपी एसपी और क्या है एमआरपी है, तो हम लोग कहां से स्टार्ट करेंगे, सीपी से स्टार्ट करेंगे। इसके बाद 10% का क्या है मेरे भाई, इस पे 12% का लाभ है, 12% का लाभ है तो आप लोग लिखेंगे इसे कितना, ये है मेरे भाई 12%, ठीक है ना बच्चे। आप देखिएगा इसमें तो हमारे पास कितना हो जाएगा, 12% का क्या है इस पे लाभ है, तो 112 रुपए हो जाएगा। फिर ये कह रहा है यहां पर भैया इसको 10% का डिस्काउंट, तो 1/10 9 बटे कितना 10। लेकिन मैंने आपको बताया था एमआरपी जब भी हम फाइंड आउट करेंगे परसेंटेज को उल्टा करके लिखेंगे, तो यहां पर लिखेंगे 112 गुना 10 बटे कितना 9। 3 से गया मेरे भाई 3 बार, ये मेरे भाई कितनी बार गया, 3 से नहीं कट रहा है ये, ठीक है ना, 3 से नहीं कट रहा है, ठीक है। आपने देखिएगा यहां पर भी कितना बना हमारे पास में, ये ठीक है, तो यहां पर देखिएगा ये कितना होगा 10%, 1/10, 9 बटे कितना 10, हम लिख देंगे इसको यहां पर भी कितना 112, 10 बटे कितना 9। मैंने बताया एमआरपी निकालते समय परसेंटेज को पलट देते हैं। अब हमें चाहिए सीपी और मेरे भाई एमआरपी का हमें अनुपात चाहिए। क्या चाहिए हमें? अनुपात चाहिए। तो हम लिखेंगे यहां पर 100 है और ये कितना हो जाएगा 120, 1120 बटे 9, ये कट गया इससे, ये 90 है और ये 112। तो आप बताएंगे 45, 100, देखो यहां पर क्या आ गया 90 है और 100 कितना 12। तो आपने देखा भैया 45 और मेरे भाई कितना 56, ये हमारा आंसर होगा, ये हमारा आंसर होगा इस तरीके से। नेक्स्ट सवाल है बच्चे, नेक्स्ट सवाल में क्या है, एक निर्माता मेरे भाई लिखा है वस्तु का अंकित मूल्य कितना निर्धारित करता है भाई, 50 रुपए निर्धारित करता है और इस पर मेरे भाई 20% का बट्टा देकर भी मेरे भाई कितने का लाभ कमा लेता है भाई, 25% का लाभ कमा लेता है। तो उसका क्रय मूल्य आपको बताना है। स्टेप वही रहेगा, सीपी है, एसपी है और क्या है भैया एमपी है। तो आप लिखेंगे इस पे हमारा एमआरपी दिया है कितना 50 रुपए। यहां पर आपके 3 स्टेप हैं, आप बता रहे हैं जी इस पे डिस्काउंट दिया जा रहा है 20% का, 20% कितना 1/5, 4 बटे कितना 5। जब आप एसपी निकालेंगे तो परसेंटेज को ज्यों का त्यों लिखेंगे, 4 बटे कितना 5। तो हमारे पास क्या रुपए आ गए 40 रुपए। 40 रुपए पर मेरे भाई अभी हमारा बीच का रिलेशन कितना है 25%, 25% कितना 1/4, 5/4। हमें क्या निकालना है, सीपी निकालना है। सीपी निकालते समय हमने बताया 40 आएगा और परसेंटेज को क्या करते हैं पलट देते हैं, उल्टा करके लिखते हैं। ठीक है बच्चे, तो आपने देखा कितनी बार गया 8 बार, 8 चौक कितने 32 रुपए। क्या रुपए भैया 32 रुपए, क्योंकि दूसरा स्टेप में मैंने यही सिखाया था सीपी और एमआरपी निकालते समय परसेंटेज को पलटेंगे, एसपी में जो का त्यों लिखेंगे। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ेंगे भाई। एक व्यापारी अपने माल पर क्रय मूल्य से कितना अधिक अंकित करता है, आपने बताया 30% अधिक अंकित करता है और इस पर 15% का क्या देता है बट्टा देता है। उसके बाद भी उसका लाभ कितने रुपए है भैया 84 रुपए है। तो आपको पूछ रहा है ये यहां पर निकालेंगे हम लोग, सीपी है, एसपी है और कितना है भाई एमपी है। तो आपको जब मेरे भाई क्या क्या दिया हो अधिक अंकित करता है, आपने लिखा सर 100 रुपए की चीज है, आपने बताया सर अधिक अंकित करता है मेरे भाई कितना 30, 130 हो जाएगा।
उसके बाद मेरे भाई ये कह रहा है इस पर बट्टा मिलता है इसे 15%। 15% मैंने आपको लिखवा रखा है, कितना होता है 3/20। तो आप बताएंगे इसे 17 बटे कितना 20, 17 बटे कितना 20। आप लिखेंगे यहां पर हमें चाहिए क्या, एसपी, और मैंने रूल बताया था बच्चे सीपी और एमआरपी परसेंटेज को पलटना है, एसपी में जो का त्यों लिखेंगे। तो आप लिखेंगे 17 बटे कितना हो जाएगा 20, कैंसिल हो गया ये। तो आप देखेंगे 17 कम 17 51, 17 और 5 कितने हो जाएंगे 22 बटे कितना 2, और ये कितना 100। तो आप लिखेंगे 100 रुपए की चीज ये इधर आ जाएगा, और उसके बाद 221 रुपए। आपको लाभ कितना प्राप्त हुआ भाई, 21 रुपए। किताब वाला बोल रहा है कितना है हमारे पास में 85 रुपए। कितना टाइम्स है, 4 टाइम्स है। और ये कह रहा जी इसका क्रय मूल्य बताइए, तो क्रय मूल्य हमारा ये था, तो इसको भी आपको 4 टाइम्स ही करना है। तो हमारे रुपए आ जाएंगे कितने, 800। कितने रुपए आ जाएंगे भैया, 800 आ जाएंगे। इस तरीके से आप लोग इसे कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट सवाल है हमारे पास में क्या, नेक्स्ट सवाल में हमारे पास आता है एक दुकानदार किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर कितने रुपए भैया, 5% कमीशन देकर भी 10% का लाभ कमा लेता है। कितने का लाभ, 10% का लाभ कमा लेता है। वस्तु का मेरे भाई क्रय मूल्य मेरे भाई कितना है आपके पास में, 95 रुपए है। तो अंकित मूल्य कितना रहा होगा, तो हम लिख लेते हैं यहां पर हमें क्या दिया है, डिस्काउंट दिया है कितना, 5%। आपका लाभ दिया हुआ है 10%। उसके बाद में हमें ये स्टेप लिखना है, सीपी है, एसपी है और कितना भाई एमपी है। अब हमारे पास जो दिया गया उसे लिख लीजिएगा। पहले रूल को फिर याद करिएगा, मैंने जो बताया दो स्टेप बताए, सारे ज्यादा नहीं है, ठीक है ना। तो इस पे हम लोग लाभ निकालते हैं, लाभ या हानि हम लोग इस पे निकालते हैं, ठीक है ना। हम लोग इस पे क्या निकालते हैं, लाभ या हानि निकालते हैं, ठीक है। तो हमने बोला भैया इस पे कितना हो जाएगा, 10% का लाभ है, तो आप लिखेंगे इसे 11 बटे कितना हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा। 95 का मेरे भाई 10 बटे 11 बटे कितना 10, क्योंकि एसपी में जो का त्यों लिखते हैं। उसके बाद में इसने बताया मेरे भाई 5% का कमीशन है, 5% कितना भाई 1 बटे 20, 19 बटे कितना 20, 19 बटे कितना 20। अब हमें चाहिए क्या, एमआरपी। एमआरपी में परसेंटेज को क्या करते हैं भैया, पलट देते हैं। तो हम लिखेंगे 95 का जो यहां लिखा उसे लिखेंगे 11 बटे 10 और मेरे भाई 20 बटे कितना 19, 20 बटे कितना 19। आपने इसे काट दिया, कितनी बार गया 5 टाइम्स, ये इससे कैंसिल हो गया और उसके बाद में हमारे पास कितना आया 5 दूनी 10, और 10 की मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा एमआरपी हो गया 110 रुपए, 110 रुपए भाई, ठीक है ना। आप इस तरीके से इसे कर सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट सवाल हमारे पास में क्या लिखा हुआ है, इसमें हमारे पास में है किसी वस्तु का अंकित मूल्य है, उसके मेरे भाई क्रय मूल्य में 20% की क्या होगी मेरे भाई अधिक है। तो ये लिखा है अंकित मूल्य पर 20% का बट्टा दिया जाता तो बिक्री कर कितना होगा। मैंने आपको टाइप बताई थी क्या हमारे पास होता है सीपी, एसपी और क्या होता है एमपी। कह रहे हैं आप लोग ये 100 रुपए माने आपने, कह रहे हैं अधिक अंकित कर दिया गया, तो अधिक का मतलब है आप यहां से मेरे भाई 20% अधिक अंकित कर रहे हैं तो आप 120 हो गए। आप इस पर एमआरपी पर मेरे भाई 20% का क्या दे रहे हैं, बट्टा दे रहे हैं। जब आप 20% का इस पर बट्टा देंगे तो 120 का 20% होता है 24 रुपए। तो 24 रुपए का मतलब आपको माइनस करना, तो आपके पास कितने आ गए यहाँ पर 96 रुपए। तो आपको हानि हो रही है सर, आपको हानि हो रही है कितनी मेरे भाई 4% की। कोई बच्चा इसे ऐसे भी कर सकता है, जैसे मैंने बताया 20% कितना 1/5 4/5। एसपी निकाल सकता है, जो मैंने ये 96 लिखा है, 120 का एसपी में ज्यों का त्यों लिखते हैं। क्या बार गया भैया 24 बार, 24 चौका 96। आपने रूल से नहीं हटना है, एसपी में ज्यों का त्यों, सीपी एमआर में परसेंटेज को पलट देंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखें, आपको लॉस हुआ है सर। नेक्स्ट सवाल है भैया हमारे पास में, नेक्स्ट सवाल है हमारे पास में, एक व्यापारी एक घड़ी कितने रुपए में खरीदता है? आप बोलोगे 450 रुपए में खरीदता है, और सूची मूल्य पर मतलब एमआरपी पर इसने मेरे भाई इस प्रकार निर्धारित करता है कि 10% बट्टा देकर भी वो कितने का लाभ कमा लेता है, 20% का लाभ कमा लेता है। याद रखिएगा, जो चीज हमें दी गई है हम उसको लिखेंगे पहले। देखो सीपी, एसपी और क्या है हमारे पास में एमआरपी। ठीक है बच्चे, तो हमने लिखा भैया हमारे पास है 450 रुपए। आप कह रहे हैं जी इस पे मेरे भाई क्या निकालते हैं, देखो यहां पर हमें बट्टा भी दिया है भाई, बट्टा दिया है कितना परसेंट, 10%, और आपको लाभ हो रहा है मेरे भाई कितने परसेंट का, 20% का। आपने बिल्कुल इसको अलग सेपरेट निकाल लिया, लेकिन जैसे भी देखो ये हमारे पास में तीन स्तंभ समझिएगा, जो भी आपको दिया गया उसको लिखिएगा। आपको सीपी पे निकालते लाभ हानि तो लाभ हानि को पुट करिएगा, अगर आपको एमआरपी दिया हो तो हम लोग डिस्काउंट पे चलते हैं। आपको ये बातें याद रखनी पड़ेंगी, जो मैंने सबसे पहले जो स्टेप समझाया था उस तरीके से करिएगा। तीन स्तंभों को लेकर आसपास देख लेना किसको किस में कन्वर्ट करना है। देखो यहाँ पर दिया सीपी है, पहले बोल रहा है बट्टा, लेकिन बट्टे का सीपी से कोई लेना देना नहीं है, इस बात को ध्यान रखें। आपको बोला गया सर 20% का लाभ, तो हम लोग इसे 1/5 6/5 मैंने डायरेक्ट लिखा है।
आपको समझ में आ गया होगा 20% कितना, 1/5 6/5 होता है। अब यहां लिखेंगे हम लोग 450 का 6 बटे कितना 5, 5 से गया कितनी बार, 9 बार। आपका आंसर हो जाएगा मेरे भाई कितना, 540 रुपए। आपका एसपी आ गया सर। आपने बोला सर हमें तो अभी और भी निकालना है, ये कह रहा 10% का डिस्काउंट है। 10% कितना, 1/10 9/10। 1/10 क्यों? आपने बोला भाई डिस्काउंट है तो 10 पे 1 का डिस्काउंट 9/10 मैंने डायरेक्ट लिख दिया। तो आप इस तरीके से लिखेंगे इसको 10 बटे कितना 9। दूसरा रूल मैंने क्या पढ़ाया, सीपीएमआर परसेंटेज को पलटेंगे और एसपी में जो का त्यों लिखेंगे। तो आप लोग मेरे भाई देखिएगा यहाँ कितनी बार गया, ये 6 टाइम गया, तो आपके पास आंसर आ जाएगा मेरे भाई कितना, 600 रुपए। कितने रुपए भैया, 600 रुपए। ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल पढ़ेंगे भैया। देखिएगा यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, यहाँ पर हमें हानि है और उसके बाद में यहाँ पर दिया गया है 80 रुपए अधिक प्राप्त होते हैं और इससे मेरे भाई कितना है, 5% का लाभ होता है। उसका एमआरपी बताना। जब भी रुपए के बाद में कम या ज्यादा लिखा हो, याद रखना इस बात को, ये पूरे मैथ के अंदर बता रहा हूं, जब भी कहीं संख्या के बाद में कम या ज्यादा लिखा हो वो डिफरेंस होता है भाई, ठीक है ना। वो क्या होगा आपका डिफरेंस। डिफरेंस कितना होगा भाई, 80 रुपए। आपने बताया आपके पास क्या है, आपके पास में हानि और आपके पास में क्या है, लाभ है। तो एक जैसे क्या होंगे माइनस, मैं लिख सकता हूं loss loss minus, profit profit भी क्या होंगे माइनस, और प्रॉफिट लॉस क्या होंगे प्लस, और लॉस प्रॉफिट भी क्या होंगे भैया प्लस। अगर यहाँ डिस्काउंट डिस्काउंट आता है तो भी क्या होगा, माइनस होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना। आप लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, अब आपके पास में 5% का क्या है डिस्काउंट, वो है लॉस है, 5% का क्या है प्रॉफिट है, तो दोनों में डिफरेंस कितने का आप लोग बता देंगे 10% का। आप कह रहे हैं 10% का है और आप कह रहे हैं नहीं जी 80 का है। डिफरेंस को डिफरेंस के बराबर रख दिया तो आपका मेरे भाई आंसर आ जाएगा। आपका रेट क्या रहा होगा, आप बता देंगे सर मेरे भाई कितनी बार गया, 10 से 8 बार, तो आपका 800 रुपए। क्या रुपए भैया, 800 रुपए। ये आपका आंसर होगा। ये बहुत आगे तक जाएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखना। रुपए के बाद में कम या ज्यादा है, कम या ज्यादा लिखा है तो वो डिफरेंस होता है। रुपए को डिफरेंस में लिखेगा, एक जैसे जो होंगे हानि हानि वाले जो होंगे क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। प्रॉफिट प्रॉफिट भी लिखे होंगे तो भी वो माइनस हो जाएंगे। एक जैसे माइनस होंगे, विपरीत जैसे क्या होंगे, प्लस होंगे। इस तरीके से हम नेक्स्ट सवाल देखेंगे। देखिएगा एक वस्तु को मेरे भाई लिखा है 5% हानि की अपेक्षा 10% लाभ पर बेचा जाता है, तो पहले से क्या रुपए मेरे भाई 75 रुपए अधिक मिलते हैं। उस वस्तु का क्रय मूल्य बताइए। हमारे पास देखो यहाँ पर दिया है 5% हानि दिया है और 5% क्या दिया गया है लाभ। हानि और लाभ जुड़ गए तो 5 और 10 कितने हो गए 15। 15 से कितनी बार जाएगा, 5 बार जाएगा, तो आपका मेरे भाई 1500 रुपए हो जाएगा, ठीक है ना। 15 से 5 बार गया तो 500 रुपए हो जाएगा। इसको लिखते कैसे हैं, हमारे पास फिर दिया है रुपए के बाद में दिया है मेरे भाई कम या ज्यादा, तो आप बताएंगे ये क्या होता है, डिफरेंस होता है। डिफरेंस है हमारे पास में क्या रुपए का, 75 रुपए का। अब आपने बताया हानि है और ये लाभ है, 5% की क्या है, हानि है, और 10% का क्या है भैया, लाभ है। तो आपका मेरे भाई डिफरेंस कितना बना भाई, 15। आप बताएंगे सर कितना बना भैया, 15, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस जुड़ गए, कितने बने, 15। आप लिख रहे हैं ऑफ मेरे भाई सीपी बराबर मेरे भाई कितना, 75। आपने काट दिया, कितनी बार गया, 5 टाइम्स, तो सीपी बराबर आ गया मेरे भाई कितना, 500। आपका आंसर होगा कितना बना भैया, 500। नेक्स्ट सवाल फिर देखिएगा भाई हमारे पास में क्या है, इनने बोला है एक दुकानदार अपने सामान पर क्रय मूल्य से कितना अधिक अंकित करता है मेरे भाई, 20%, और उस पर 10% का क्या देता है भैया, बट्टा देता है। जब आपको इस वाली टाइप का 100% क्वेश्चन आएगा भैया, इस वाली टाइप का 100% क्वेश्चन आएगा, ये सीरीज जरूर याद रखना, सीपी, एसपी और एमआरपी। आपने बोला भैया क्या रुपए हैं हमारे पास में, 100 रुपए। सर आप कह रहे हैं अधिक अंकित कर रहे हैं 50, मेरे भाई कितना, 20%, कितना परसेंट, 20%, तो 120 रुपए हो गया। अब एमआरपी पे हम लोग डिस्काउंट देंगे, डिस्काउंट कितना, 10%, 120 का 10% कितना होगा, 12 रुपए। 12 का मतलब माइनस करना है आपको, आपका आ गया मेरे भाई 108 रुपए। तो लाभ हो जाएगा मेरे भाई कितना, 8%। कितना परसेंट भैया, 8% आपका आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, अंकित मूल्य पर 10% डिस्काउंट देता है और मेरे भाई उसके बाद में बंदा लाभ कमा लेता 8% का। ये कह रहा है जी क्रय मूल्य मेरे भाई कितना अधिक अंकित करना पड़ेगा अंकित मूल्य से। आप यहां पर लिखेंगे, आपको यहां पर छूट दी है 10% और उसके बाद में लाभ दिया है बच्चे मेरे भाई कितना, 8%। जब भी ऐसा सवाल आ जाए जहां पर डिस्काउंट और मेरे भाई क्या दिया हो, लाभ दिया हो, तो आप लोग सीपी से स्टार्ट करेंगे। सीपी है, एसपी है और क्या है भैया, एमपी है। तो आप लिखेंगे 100 रुपए की चीज है, आपने मेरे भाई 8% का लाभ कमाया, क्योंकि हम लोग सीपी पे क्या निकालते हैं, लाभ या हानि निकालते हैं, तो 108 हो जाएगा। उसके बाद में 10% का क्या है मेरे भाई, 1/10, 9 बटे कितना, 10। आप लिख देंगे एमआरपी परसेंटेज को पलट देते हैं, आपने काट दिया कितनी बार गया, 12 बार, तो आपका हो गया 120 रुपए, 120 रुपए, ये आपका आंसर होगा भाई। नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट देखिए भैया, नेक्स्ट सवाल में क्या होगा हमारे पास में। अब लिखा गया है एक मेरे भाई सब्जी विक्रेता 1 रुपए में 5 की दर से नींबू खरीदता है और यहाँ पर इन्हें 5 रुपए में मेरे भाई लिखा 3 रुपए में 5 की दर से बेच देता है। लाभ बताइए, हम लिखेंगे रुपए हैं, क्वांटिटी मतलब मात्रा, 1 रुपए में कितने 2 और 3 रुपए में मेरे भाई कितना 5। हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करी, 5 रुपए में कितने 6, 5 में लाया कितने बेच रहा हूं 6 में, मुझे लाभ हो रहा कितने का, 1 का, कितने पर भैया 5 में। मैंने आपको इसलिए परसेंटेज कराई थी कि मेरे भाई 1/5 कितना होगा मेरे भाई 20% होगा, कितना होगा 20% होगा। आप इस तरीके से इसे कर सकते हैं, तो आपका आंसर होगा 20%। नेक्स्ट सवाल देखिए भैया, हमारे पास में एक फल विक्रेता कुछ संतरे मेरे भाई लिखा 10 रुपए में कितना 5 की दर से खरीद कर 15 रुपए में 6 की दर से बेच देता है, उसका मेरे भाई प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिएगा। आपको लाभ ज्ञात करना है। सेम सवाल है, आप इस तरीके से लिखेंगे इसे, 10 रुपए में मेरे भाई कितना 5 और भैया 15 रुपए में कितने 6 की दर से, 6 की दर से मेरे भाई क्या करता है मेरे भाई बेचता है। तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, 60 रुपए में मेरे भाई कितना 75, 60 में लाया 75 में इसको बेच दिया गया, हमें लाभ हो रहा है मेरे भाई कितने का 15 का, 15 का लाभ है मेरे भाई कितने पर 60 पर, 1 बटे कितना, चलिए भैया लाभ है हमारा कितना यहां पर मेरे भाई कितना 15 और उसके 1 बटे कितना 60, 1 बटे कितना 4, 1 बटे 4 को क्या बोलते हैं भैया 25%। आपको शुरू में परसेंटेज इसलिए याद कराई गई थी जिससे 1/10 10% और 20% कितना 1/5, उल्टा भी आपको पता होना चाहिए। सिर्फ टाइम का खेल है और कुछ नहीं है। मैं बार बार बोल रहा हूं, इतना बढ़िया चैप्टर है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सवाल में भाई कितना हम आधा भाग मेरे भाई 20% लाभ पर, शेष आधे कपड़े का मेरे भाई क्या है 20% हानि पर, और शेष को क्रय मूल्य में बेच दिया गया, उसका लाभ अथवा हानि बताइए। मेरी तरफ से बहुत ही प्यारा सवाल भैया, बहुत ही अच्छा सवाल है, याद रखना। आप लिखेंगे 100 रुपए हैं, 100 रुपए में आधा इधर गया भैया कितना 50, 50 ही मेरे भाई इधर जाएगा। इसको बोला गया है कितना 20% लाभ पर, आपका 20% लाभ पर मेरे भाई 50 का 20% 10 रुपए होता है, तो आप इसे कितने में सेल करेंगे 60 में। उसके बाद में मेरे भाई यहाँ पर आधा बोल रहा है, आधा कितना मतलब 25, आधा मतलब कितना 25, 50 का आधा आधा हो गया। इसको मेरे भाई कितना बोल रहा है 20% हानि पर, मेरे भाई 25 का 20% होता 5 रुपए, तो आपने इसे सेल कर दिया कितने रुपए में 20 रुपए में। अब ये कह रहा है जी इसको 25 में लाया, 25 में ही बेच दिया, तो टोटल हमारा मेरे भाई एसपी कितने रुपए आया भाई 105 रुपए आया, 105 रुपए। 100 रुपए की चीज थी, 105 में बेच रहे हैं, 5% का क्या होगा लाभ होगा, 5% का क्या होगा इसमें लाभ होगा। तो आपका आंसर होगा इस तरीके से, ठीक है ना। अच्छा सवाल है, मैं फिर बार बार बोल रहा हूं, मतलब जितने में लेकर आया उतने में बेचना, जो इसमें क्या होगा। नेक्स्ट सवाल चलते हैं। एक व्यक्ति ने मेरे भाई कोई वस्तु 10% हानि पर, 10% क्या है हानि पर, हानि पर बेच दिया। यदि इसे मेरे भाई 20% कम में खरीदता और 55 रुपए अधिक में बेचता तो मेरे भाई इसे 40% का लाभ होता। मेरी तरफ से अब जितने भी आपने पढ़े होंगे, स्टार्टिंग में बेस हमने सवाल रखे थे और लास्ट में जाके अच्छे सवाल बने हैं। याद रखिएगा, हमने माना यहाँ पर हमारे पास सीपी है 100 रुपए, इस पर 10% की हानि भाई, तो आप बताएंगे 90 रुपए हो गया। उसके बाद में कह रहा है हम लोग इसे 20% सस्ती खरीदें, कितना हो गया 80। उसके बाद में कह रहा है जी ये 40% का लाभ होता है, 40% का लाभ 8 चौक कितने हो गए 32, तो आप लोग बताएंगे 112 रुपए हो गया, 112 रुपए। अब देखिएगा यहाँ पर डिफरेंस जो दिया है वो दिया है मेरे भाई कितने का, 22 का, और तुम्हारे किताब वाले ने कितना बोला है, हमारे पास में डिफरेंस है 55 रुपए का। तो हम लोग इसमें कितने से डिवाइड करेंगे मेरे भाई, 5/2 से, 5 बटे कितने 2 से। तो आपने यहाँ पर 5/2 से मल्टीप्लाई करनी है, 2 से गया कितनी बार ये 50 बार, तो हमारा आंसर आ गया 250 रुपए। कितना आ गया भाई, 250 रुपए हमारा आंसर आ गया। इस तरीके से आज का हमारा सेशन खत्म हुआ। आपको वीडियो कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके बताएं। कोशिश है मेरी आप लोग के कुछ ना कुछ उपयोग में आए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन UP POLICE में आ सकते हैं। आपके लिए मेरी तरफ से बेस्ट विशेष है, आप अपना 100% दें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और धन्यवाद। राम राम। ठीक है।